फ्रेंड्स, आज इस video में हम लोग एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जो काफी प्रॉमिसिंग और ग्रोथ ला करके दे चुकी है आपके स्टॉक के शेयर प्राइसेस में, पर क्या अब अब भी उसमें आगे जाने का दमखम है। बेसिकली देखिए, अभी आपने देखा होगा कि एशियन पेंट का रिजल्ट आया और एशियन पेंट्स का रिजल्ट काफी अच्छा था, तो उस आधार पे क्या और भी कंपनियां इसी सेक्टर की अच्छा कर सकती हैं। आपके सामने यहां पर एक क्वार्टरली रिजल्ट है, मैं इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट को एनालाइज करता हूं फ्रेंड्स, उसके बाद आगे और भी फंडामेंटल्स देखेंगे, technical भी इस स्टॉक का देखने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। अब आप देखिए ये कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स दिसंबर 2022 में, अभी मार्च का रिजल्ट आना बाकी है। पैंसठ करोड़ का सेल्स था, उसके पहले तिहत्तर करोड़ का सेल्स था, और अगर दिसंबर 2021 से तुलना करें तो तिरपन करोड़ रुपए का जो सेल्स था वो हो, हो गया था पैंसठ करोड़ रुपए, और तेईस प्रतिशत की जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थी वो हो गई थी घट करके बाईस परसेंट, यानी कि twenty percent plus operating profit margin है। आपको यहां पर मैं जब कंपनी के फंडामेंटल्स में आपको इसका पी रेशियो और इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन दिखाऊंगा तो आप कहेंगे कि ये कंपनी वाकई ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के फ्रंट पे अच्छा काम कर रही है। आप देख सकते हैं कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट के मार्जिन पर फ्रंट पर कंपनी जो है सितंबर 2020 में यहां पर चौदह परसेंट माइनस थी। इस तरह से कंपनी ने यहां पर अच्छा खासा कमबैक किया। और आप दिसंबर 2019 की बात करें तो 33 करोड़ रुपए वाला सेल्स दिसंबर 2020 में हो जाता है छियालीस करोड़ रुपए और 21 में हो जाता है वो तिरपन और उसके बाद पैंसठ। तो इस तरह से कंपनी ग्रोथ कर रही है। इसके बाद अगर आप नेट प्रॉफिट पर सीधे चले तो नेट प्रॉफिट सात करोड़ रुपए का जो था दिसंबर 2019 में वो हो गया था छह करोड़ रुपए, घट गया था इनफैक्ट। और दिसंबर दो हज़ार बीस इक्कीस में नौ करोड़ और उसके बाद ये हो गया दिसंबर 2022 में 21 करोड़। तो यानी कि सात करोड़ का जो प्रॉफिट था वो तीन साल के अंदर जो है वो थ्री टाइम्स होकर के 21 करोड़ हो जाता है। तो इस तरह से ग्रोथ आपको छोटी कंपनियों में दिखाई देती है। अब फ्रेंड्स आ जाते हैं एनुअल रिजल्ट्स की तरफ। एनुअल रिजल्ट्स में यहां पर कंपनी का सेल कैसे डबल होता है वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। मार्च 2011 में 22 करोड़ रुपए का सेल्स इस कंपनी का था। अगर आप इसके डबल फिगर करेंगे तो चौवालीस करोड़ रुपए, चौवालीस करोड़ रुपए से ज्यादा डबल हो गया। मार्च 2015 में सीधे हो गया पैंसठ करोड़, पैंसठ से हो जाए एक सौ तीस, तो एक सौ तीस होने में इसको लग गए एक दो तीन चार और पांच साल, तो पैंसठ करोड़ का हो गया एक सौ तीस, यहां पर पांच साल लग गए। अब 2023 में हम लोग हैं और 2023 में संभावना है 250 करोड़ रुपए के सेल्स की। तो कंपनी का जो ग्रोथ है आप देख सकते हैं कि कंपनी ग्रोथ के ट्रेजेक्टरी पे चल रही है। अब दूसरे फिगर्स की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि नेट प्रॉफिट किस तरह से ग्रोथ हो रही है। तो नेट प्रॉफिट जो एनुअल आधार पे है एक करोड़ का था, तो एक करोड़ का दो करोड़ होने में ज्यादा समय नहीं लगा, वही तीन साल के अंदर दो साल के अंदर छह करोड़ हो जाता है। छह करोड़ का डबल बारह करोड़, वो भी चौ-, दो साल के अंदर हो जाता है। चौ-, चौदह करोड़ का डबल आपको अट्ठाईस चाहिए, तो वो आपको यहां होता हुआ नजर आया मार्च 2019 में। लेकिन उसके बाद थोड़ा सा परफॉर्मेंस आपको ढीला नजर आया नेट प्रॉफिट के फ्रंट पर, यहां पर वही छब्बीस से अट्ठाईस में घूमता हुआ पिछले तीन साल में नजर आया। तो अब अब बारी है मार्च 2023 की। यहाँ पर रिजल्ट को हमें प्रतीक्षा करनी चाहिए और देखना चाहिए कि इस कंपनी ने, ये कंपनी किस तरह के रिजल्ट आपको देती है। ईपीएस के फ्रंट पे कंपनी का ईपीएस इस समय पांच रुपए चल रहा है, जो कि एक डिसेंट छोटी कंपनी के लिए अच्छा कहा जाएगा। अब फ्रेंड्स, अगर आप कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की बात करेंगे तो लास्ट टेन इयर्स में 21%, फाइव इयर्स में 19%, थ्री इयर्स में 19%, आप इससे ज्यादा और क्या चाहेंगे। 20% प्लस का आपको यहाँ पे आसपास यहाँ पे सेल्स ग्रोथ दिख रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ भी लास्ट फाइव इयर्स 15%, टेन इयर्स 35%, लेकिन तीन साल में जैसा कि मैंने कहा तीन साल में ज्यादा कुछ खास आपको नजर नहीं आ रहा है। लेकिन स्टॉक के प्राइसेस आप देख सकते हैं तीन साल में साठ परसेंट और एक साल में पिछले एक साल में साठ परसेंट के ही आसपास यहां पर बढ़ते हुए नजर आए हैं। बैलेंस शीट की बात करें फ्रेंड्स, बैलेंस शीट में यहां पर बोरोइंग्स में कंपनी कोई भी बोरोइंग्स नहीं रख रही है, तो ये एक अच्छी बात है। और कंपनी के पास जो रिजर्व्स हैं वो दो सौ करोड़ रुपए के ऊपर है। कंपनी दो सौ छियानवे करोड़ रुपए के बुक वैल्यू पर है, यानी कि ये है कंपनी की साइज बुक वैल्यू पर। फ्रेंड्स, अब प्रमोटर्स की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो प्रमोटर्स हैं सिक्सटी सेवन परसेंट और सिक्सटी सेवन परसेंट के बाद पब्लिक सबसे ज्यादा है बाईस परसेंट और पब्लिक ने इधर हिस्सेदारी बढ़ाई है तो घटाई किसने, ये देखने वाली बात होगी। यहां पर आप देख सकते हैं कि एफ आई आई ने थोड़ी सी हिस्सेदारी घटाई है और डी आई आई ने भी थोड़ी सी हिस्सेदारी यहां पर माइनस की है। पब्लिक यहाँ पे बढ़ी है। ये जो कंपनी है, मैं आपको इस कंपनी का अब खुलासा करने जा रहा हूं। कंपनी का नाम है friends Sirca Paints India Limited. तो Sirca Paints India Limited market capitalisation एक हजार आठ सौ छियासी करोड़, एक हजार आठ सौ छियालीस करोड़। ये कंपनी जो है आपको स्मॉल कैप के अंदर मिलते हुए नजर आ रही है। करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से जो बुक वैल्यू है वो है चौवालीस रुपए और आर ओ सी ई सत्रह दशमलव पांच और आर ओ ई थर्टीन पॉइंट टू और उस हिसाब से अगर इंडस्ट्री पीई की बात करें थर्टी फोर है और इस स्टॉक का जो पीई है वो है फोर्टी थ्री, यानी कि नौ रुपए यहां पर ज्यादा आपको पीई मार्केट इसको देता हुआ नजर आ रहा है। तो यहां पर एक मैटर ऑफ कंसर्न इस स्टॉक में है। अब हम लोग सीधे इस कंपनी के technical पर चलते हैं फ्रेंड्स, चार्ट देख लेते हैं। ये रहा कंपनी का लॉन्ग टर्म चार्ट। जब से ये कंपनी लिस्ट हुई, जब से ये कंपनी फ्रेंड्स लिस्ट हुई है तब से इसका चार्ट है। ये दो हज़ार अठारह से कंपनी लिस्टेड है और जो प्राइस था उस समय वो था चालीस रुपए के आसपास। चालीस रुपए से ये स्टार्ट हुआ इसका जो जर्नी है फ्रेंड्स, लगातार इसमें आप देख सकते हैं कि किसी भी स्तर पर अगर आप एंट्री मारे होते तो आपका जो स्टॉक है लगातार ये ऊपर ही गया है और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है फ्रेंड्स वो चार सौ रुपए के आसपास है। मैं आपको इसका डेट कंफर्म करके दिखाता हूं। तो ये डेट जो है वो करीब चौदह दिसंबर दो हज़ार बाईस को आया था और उसके बाद इस स्टॉक में मुनाफा वसूली हुई और एक बेस फॉर्मेशन स्टॉक ने किया हुआ है और वो जो बेस फॉर्मेशन है फ्रेंड दो तीन सौ दस रुपए का है। तीन सौ दस रुपए के नीचे यहाँ पर दो सौ नब्बे रुपए का एक बेस फॉर्मेशन है। तो इस, इस इंपॉर्टेंट लेवल को आप फ्रेंड जरूर याद रखिए। तीन सौ दस अगर टूटता है तो दो सौ नब्बे यहाँ पे लेवल्स आपको दिख सकते हैं रिसेंट शॉर्ट पीरियड में, क्योंकि देखिए क्यू फोर का जो रिजल्ट है वो वेटिंग है और अगर यहाँ पे प्रॉब्लम होती है तो आपको ये ये दोनों लेवल्स में से कोई लेवल्स दिख सकते हैं। लेकिन अगर रिजल्ट जो है मार्केट एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से अच्छा होता है तो आपको 370 के लेवल्स तोड़ते हुए ये स्टॉक दिखेगा और उसके बाद ये 400 के लेवल भी दिखा सकता है फ्रेंड्स। मैं आपको इसके हिस्टोरिकल रिटर्न्स को एक बार दिखाने की कोशिश करता हूं। तो आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम रिटर्न इस स्टॉक ने पाँच सौ बासठ परसेंट का दिया हुआ है और एज I said कि यहां पर 2018 जनवरी में ये स्टॉक लिस्ट हुआ तो 18 और 5, 5 सालों में ये स्टॉक जो है वो 600 परसेंट यानी कि पौने छह सौ परसेंट के आसपास का रिटर्न दे चुका है। अगर आप ये यहां से इस पॉइंट से इस पॉइंट का जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है इससे तुलना करेंगे तो 625 परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने दे दिया है। एज I said कि एक साल में स्टॉक ने 60 परसेंट का रिटर्न दिया है, तो वो आप यहां पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो कुल मिलाकर के फ्रेंड्स स्टॉक जो है वो एक fundamental आपको ठीक-ठाक नजर आ रहा है। यहां पर फंडामेंटली स्टॉक जो है ठीक है। कारण यह है कि देखिए 43 का यहाँ पे पी है तो वो काफी ज्यादा महंगा तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन यह है कि थोड़ा सा महंगा एज अगेंस्ट की इंडस्ट्री का एवरेज पी 34 है, उसके हिसाब से ये महंगा कहा जाएगा। छोटी कंपनी है, रिस्की कंपनी होती है, रिजल्ट्स में आप देख सकते हैं कि वोलेटाइल होती है ऐसी कंपनियां, तो आपको यहाँ पर यह भी फैक्टर ध्यान रखना है। तो अगर आपको एक रिस्की कंपनी अपने पोर्टफोलियो में रखनी है तो उस पर आप जरूर विचार करिए, लेकिन एक्शन लेने के पहले अपने financial advisor से जरूर संपर्क करें फ्रेंड्स। बाकी इस video में इतना ही फ्रेंड्स। video लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much friends.